नमस्ते दोस्तों, बड़े बुजुर्गों द्वारा बताए गए ध्यान रखने योग्य बहुत ज़रूरी बातें अपना कीमती समय निकाल कर जरूर सुने। नंबर एक, जिन औरतों में मोटापा या पेट बढ़ने की समस्या है वह तीन चम्मच सरसों तेल, एक चम्मच जैतून तेल, आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच मेथी दाना को पका ले और इस तेल को रोजाना रात में नाभि के में लगाएं। इससे धीरे धीरे पेट अंदर चला जाएगा। नंबर दो, अगर लगातार छींक आ रही है तो नींबू पर थोड़ा सा नंबर लगा नमक न लगाकर चूसने से छींक आना बंद हो जाएगा। नंबर तीन, सर्दियों में शलगम खाने से शरीर की कमजोरी दूर होती है और खूब और खसखस खांसी में भी आराम मिलता है। नंबर चार, शरीर में खून की सफाई के लिए अपनी डाइट में कड़वी चीज़ें का सेवन करना चाहिए। नंबर पाँच, यदि हड्डियों में दर्द रहता है तो दूध में कच्चा हल्दी उबालकर पिए, इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा। नंबर छः, यदि चेहरे पर बुढ़ापा जल्दी दिखाई देने लगे तो दूध नहीं नहीं छुहारे उबालकर पीना शुरू कर दे। इसे शरीर आपके शरीर को भी ताकत मिलेगी और चेहरे पर भी चमक आएगी। नंबर सात, कभी भी चेहरे को ज़्यादा गर्म पानी से नहीं धोना चाहिए, इससे चेहरे की त्वचा जल्दी बूढ़ी हो जाती है। इसके कारण चेहरे पर झुर्रियाँ भी जल्दी पड़ने लगती है। नंबर आठ, यदि आप रोज़ाना सोने से पहले बालों में कंघी करके सोते हैं तो इससे बाल आपके बाल मुलायम उलझना बंद हो जाएगा। नंबर नौ, लटकते और झुर्रियाँ वाली स्किन के लिए अनार का सेवन करें। अनार झुर्रियों को दूर करने के लिए बहुत फायदेमंद होता है। नंबर टेन, छाले होने पर हरे धनिया का रस लगाने से छालों में आराम मिल जाता है। जो औरतें खसखस का सेवन करती है उनके स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद होता है। नंबर ग्यारह, सुबह जल्दी उठने वाला व्यक्ति हमेशा खूबसूरत और जवान बना रहता है। नंबर बारह, नहाने के बाद काला नमक चाटने से पेट ठीक रहता है और बुढ़ापा जल्दी नहीं आता है। नंबर तेरह, दोपहर का खाना खाने से पहले एक खजूर खा लेने से जल्दी हजम हो जाता है। नंबर चौदह, अगर वजन कम करना चाहते हैं तो कद्दू का जूस पिए, इससे वजन घटाने में बहुत मदद मिलती है। नंबर पंद्रह, दही छाछ का सेवन करने से नींद अच्छी आती है। नंबर सोलह, कच्ची गाजर खाने से शरीर में खून बढ़ता है और ताकत भी मिलता है। नंबर सत्रह, अगर चुकंदर का सेवन करने से खून की कमी पूरी हो जाती है। नंबर अठारह, फ्रूट और केले का सेवन करने से शरीर में ताकत मिलती है। नंबर उन्नीस, जिन औरतों के चेहरे पर दाग धब्बे हैं तो उन्हें तुलसी का रस पीना चाहिए, इससे कुछ ही दिनों में दाग धब्बे दूर हो जाएगी। नंबर बीस, सफ़ेद चने खाने से शुगर कंट्रोल में रहता है। नंबर इक्कीस, दूध के साथ बाजरे की रोटी खाने से शरीर में ताकत मिलती है। नंबर बाईस, ज़्यादा गर्म चीज़ प्लास्टिक के बर्तन में नहीं रखनी चाहिए, शरीर को नुकसानदायक हो सकता है। नंबर तेईस, गुलाब की पंखुड़ियों खाने से खून की कमी पूरी हो जाती है। नंबर चौबीस, यदि बाएँ पैर पर सूजन है तो यह दिल के कमजोरी होने का निशानी है। नंबर पच्चीस, रोजाना काली मिर्च का सेवन करने से पेट की सभी समस्याएँ दूर हो जाती है। नंबर छब्बीस, पेट में कीड़े होने पर लस्सी में अजवाइन का चूर्ण मिलाकर पिए, इससे पेट के कीड़े मर जाते हैं। नंबर सत्ताईस, खांसी और कफ का उपचार घरेलू उपचार से करने के लिए अजवाइन का भाप ले। नंबर अट्ठाईस, दालचीनी को पीसकर माथे पर लगाने से सिर दर्द में आराम मिलता है। नंबर उनतीस, अगर पेट में ज़्यादा गैस बन रही है तो मेथी दाने का इस्तेमाल करें, गैस में राहत मिलती है। नंबर तीस, आटे में दूध मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे का रंग साफ हो जाता है। नंबर इकतीस, रोटी बनाते समय भाप से हाथ जल जाए तो जली हुई जगह पर आलू काटकर लगाने से आराम मिलता है। नंबर बत्तीस, थोड़ी देर कान में उंगली डालकर रखने से दिमाग तरोताज़ा हो जाता है। नंबर तैंतीस, रंग साफ और गोरा करना है तो रात को दूध की मलाई को लेकर चेहरे पर लगा ले, सुबह मुंह धो ले। नंबर चौंतीस, जो औरतें हमेशा झाड़ू पोछा लगाती है वह कमर दर्द की बीमारी से बची रहती है, साथ ही मोटापा की बीमारी से भी दूर रहती है। नंबर पैंतीस, पके हुए अनार का रस गर्म करके बच्चे को पिलाने से बच्चे की उल्टी रुक जाती है। नंबर छत्तीस, किडनी स्टोन से दूर रहने के लिए नियमित रूप से तरबूज का सेवन करें। नंबर सैंतीस, जिन बच्चों की आँख पूरे भूरे रंग की होती है उनका दिमाग बहुत तेज होता है। नंबर अड़तीस, गर्म मक्खन का इस्तेमाल करने से पेट की चर्बी भी घटना शुरू हो जाती है। नंबर उनचालीस, सांस फूलने की समस्या में दही की कढ़ी में थोड़ा सा देसी घी मिलाकर कुछ दिनों तक खाएं, इससे बहुत लाभ मिलेगा। नंबर चालीस, पानी सोंठ पीसकर माथे पर लगाने से सर्दी से होने वाला सर दर्द रुक जाता है। नंबर इकतालीस, कब्ज से छुटकारा पाने के लिए सोते समय एक गिलास मीठे गुनगुने गर्म दूध में एक चम्मच शुद्ध घी डालकर पीना चाहिए। नंबर बयालीस, अगर चूहे से परेशानी हो तो पुदीने को कुचलकर हर दरवाजे के किनारे रख दे, इससे चूहा नहीं आएंगे। नंबर तैंतालीस, जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की दिक्कत हो तो उन्हें बादाम का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर चौवालीस, खाना खाते समय खाने को सूंघना नहीं चाहिए, इससे बदहज़मी हो जाती है। नंबर पैंतालीस, खाना खाने के बाद थोड़ा मीठा खाने से पेट संबंधित रोग दूर रहते हैं और उम्र भी लंबी हो, होती है। नंबर छियालीस, लौकी को काट कर सुखाकर नारियल तेल में पका ले। इस तेल को छानकर एक बोतल में भर ले और इस तेल से सिर में मसाज करने से सफ़ेद बाल काले होने लगते हैं। नंबर सैंतालीस, अगर कोई इंसान ज़्यादा चावल का सेवन करता है तो उसे ड्रम की बीमारी हो जाती है। नंबर अड़तालीस, अगर घर में मच्छर मक्खियों ज़्यादा आती है तो पानी में नमक मिलाकर घर का फर्श धोने से मच्छर मक्खी नहीं आएंगे। नंबर उनचालीस, दूध में जीरा डालकर पीने से पेट बाहर नहीं निकलता है। नंबर पचास, बार बार उल्टी होने पर बर्फ़ चूसने से उल्टी बंद हो जाती है। नंबर इक्यावन, यदि आप अल्युमिनियम के बर्तन में खाना बनाते हैं तो कभी भी खाना बनाते समय उसमें नींबू का रस ना डालें। नंबर बावन, जिन लोगों में खून की कमी होती है उन्हें बैंगन का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर तिरपन, अगर भूख न लगने की समस्या है तो गर्म पानी में काली मिर्च, नमक और नींबू का रस मिलाकर पी लिया करें, इससे भूख आपको लगने लगेगी। नंबर चौवन, लकड़ी का कंघा इस्तेमाल करें, इससे बाल कम टूटते हैं और मजबूत रहते हैं। इस वीडियो में बताई गई जानकारी एक सामान्य कार्य के लिए है। किसी भी बीमारी से ज़्यादा पीड़ित होने पर डॉक्टर से सलाह लेकर ही यह नियम अपनाएं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। यह वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ ना भूलें। ऐसे ही टिप्स और ट्रिक देखने के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर ले, ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं इसी तरह के एक और न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। Thanks for watching. Bye bye दोस्तों।